Hi guys, welcome back to my channel. तो चलिए आज की वीडियो में हम बनाएँगे ऑरेंज कैंडी, जो हम ऑरेंज से नहीं बनाएँगे, उसका जो छिक्कल होता है उससे बनाएँगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे एकदम फ्रेश संतरा। तो मैंने यहाँ पर तीन एकदम फ्रेश संतरा लिया है। इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद इसको हम छील लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हम इसको छीलेंगे ताकि जो इसका छिक्कल है वो छोटे छोटे टुकड़ों में ना टूटे और बहुत ही आराम से ये पूरा एक साथ निकल आए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने इसको बहुत ही आराम से अच्छे से छील लिया है ताकि जो भी इसका छिक्कल है वो बहुत ही आराम से पूरा एक साथ निकल आए। तो गाइस इसी तरीके से हम सारे संतरे को अच्छे से छील लेंगे। तो हमने यहाँ पर सारे संतरे को अच्छे से छील लिया। अब इसे हम कट करेंगे। तो कट करने के लिए इस तरीके से हम संतरे के छिक्कल को लेंगे और इसे पतला पतला सा कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमें इसी तरीके से सारे संतरे के छिक्कल को पतला पतला सा कट करना है, ज़्यादा मोटा कट नहीं करना है। तो चलिए फटाफट से हम कट कर लेते हैं। तो गाइज़ हमारे जो सारे संतरे के छिक्कल थे वो कट के रेडी हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि हमको इसी तरीके से इसको कट करना है। तो चलिए अब फटाफट से हम इनको करेंगे बॉईल। तो बॉईल करने के लिए यहाँ पर आप इस तरीके का कोई भी बर्तन ले सकते हैं। उसमें डालेंगे हम दो कप पानी। तो यहाँ पर फटाफट से मैंने दो कप पानी को डाल दिया है और पहले पानी को हम हल्का सा गर्म होने देंगे और जैसे पानी हल्का सा गर्म हो जाएगा तो उसमें हम संतरे के जो हमने छिक्कल को कट किया था उसको डाल देंगे और डालने के बाद लगभग पंद्रह मिनट तक हम इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। तो आप देख सकते हैं कि पंद्रह मिनट बाद इसमें बहुत ही अच्छे से ये बॉईल हो गया है और इसमें अच्छे से बॉईल आना भी स्टार्ट हो गया है। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसको निकालने के बाद हमें इसको दोबारा से बॉईल करना है ताकि इसका जो भी कड़वापन होगा वो हट जाएगा। तो इसके लिए मैंने उसी बर्तन में लिया है दो कप पानी और पानी में फिर से वापस से हमने इसे बॉईल किए हुए संतरे के छिक्कल को डाल दिया है और डालने के बाद लगभग दस मिनट तक हमें इसे अच्छे से और बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद हम इसको निकाल देंगे और साइड पर रख देंगे। अब फटाफट से हम यहाँ पर लेंगे एक कढ़ाई या पैन, आप कुछ भी ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे एक कटोरी शक्कर और जैसे हमने एक कटोरी शक्कर ली है तो हम दो कटोरी इसमें पानी डाल देंगे। आप इसमें जितनी भी शक्कर लें उससे दुगना इसमें पानी डाल दें। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी शक्कर में दो कटोरी पानी डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे बॉईल करे हुए संतरे के छिक्कल। डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे एक कप संतरे का जूस। मैंने यहाँ पर एक कप इसमें ऑरेंज जूस डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक इसको हम पकने देंगे, जब तक हमारा जो ये सारा पानी शक्कर वाला है वो अच्छे से ख़त्म ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि 20 मिनट बाद इसका सारा पानी ख़त्म हो गया है और हमारी जो कैंडी है वो लगभग बन के रेडी हो गई है। तो अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे, इसे एक प्लेट पे निकाल लेते हैं और इसे बहुत ही अच्छे से हम इसको फैला देते हैं थोड़ी देर के लिए।
तो अब यहाँ पर हम लेंगे पिसी हुई शक्कर। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल जो घर में शक्कर होती है उसको दरदरा पीस लिया है। अब पीसने के बाद हम यहाँ वापस से जो कैंडी हमने बनाई थी उसको लेंगे और इसको मैंने प्लेट में फैला दिया था ताकि ये आपस में बिल्कुल भी चिपके ना और एकदम फैल जाए और हल्की हल्की सी सूख भी जाए। तो अब इस तरीके से कैंडी को उठाना और इस तरीके से शक्कर में अच्छे से कोट कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि ये थोड़ी सी अभी चिपचिपी है क्योंकि ये गीली है। जैसे ही हम इसको शक्कर में कोट करेंगे तो इसका चिपचिपापन ख़त्म हो जाएगा। तो गाइज़ हमारी सारी शक्कर में अच्छे से कैंडी कोट हो गई है और हमारी संतरे की छिक्कल की बन के कैंडी रेडी है। तो गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।